अगर अगर आपने इस तरह से Heater लगाया, इस तरह से ऊपर, जैसे कि पानी इतना है आपका और ये Heater इतना आता है तो Heater ब्लास्ट हो जाएगा, फूट जाएगा।
ओके, इस तरह से लगाए ना।
ये तरीका आपको फुल्ली पानी के अंदर आप इस तरह से साइड में चिपका सकते हो, फुल पानी में इतना ये वायर, हाँ नो।
ओके, फूट ओके ना, फुल पानी में होना चाहिए पूरा, कोई टेंशन मत लो। सो फ्रेंड्स, आज हमें परी फिश एक्वेरियम में हम सबके चाहते आरिफ भाई हमारे साथ में है और बहुत ही अच्छा सा एक सब्जेक्ट लेके आए वो कि अभी विंटर आने वाला है तो विंटर में आप फिश की केयर कैसे लें। तो उसी के साथ में आज का हमारा जो सब्जेक्ट है वो है Heater के ऊपर। तो आरिफ भाई, आज आप हमें क्या बताने वाले हैं?
एक्चुअली आज का टॉपिक जो है आप लोग को Heater के ऊपर टॉपिक है मेरा। तो ये इसलिए वीडियो बना रहा हूँ मैं, अभी जो विंटर आने वाला है, ठंडी आएगी, ठंडी की वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगा, वाइट स्पॉट वगैरह आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं मच्छियों को, तो उसके ऊपर ये टॉपिक है। तो पूरा वीडियो देखिए एंड तक ताकि आप लोग को पता चले Heater का रीज़न।
तो आरिफ भाई, जैसे कि अभी विंटर आने वाला है तो विंटर में फिश की केयर कैसे लेना है इसके बारे में वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं चाहूंगा आरिफ भाई कि जो वाटर का टेम्परेचर होता है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है हमें विंटर में, तो उसके लिए आप क्या रिकमेंड करते हो आरिफ भाई?
सबसे पहले तो आप लोगों को Heater बाय करना पड़ेगा।
ओके, Heater लेना है आरिफ भाई।
ओके, हाँ, Heater इसलिए कि पानी आपका वार्म रहेगा, गर्म पानी रहेगा, मच्छियों को जो बैक्टीरिया वो जो भी रहेगा वो बैक्टीरिया इससे गायब ख़त्म हो जाता है। तो आप लोगों को जैसे कि एग्जांपल देखेंगे मुंबई के अंदर इतना इशू नहीं आता है, जैसे कि दिल्ली में हो गया या फिर कानपुर साइड में हो गया या फिर कोई भी विलेज में जहाँ पे ठंडी ज़्यादा होती है तो वहाँ पे प्रॉब्लम होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो आप लोग को प्लीज़ वहाँ पे Heater आपको ऑन करना पड़ेगा। और
तो आरिफ भाई, यानी आपका रिकमेंडेशन है कि एक Heater लेके आपने रखना ही चाहिए और उसका जो टेम्परेचर है वो सेट करके आपने आपके टैंक में रखना चाहिए। सो टेम्परेचर मेंटेन रहेगा तो आपकी फिश भी मेंटेन रहेगी। पहले Heater बाय करते तो एक्वेरियम शॉप में जाते तो कौन से साइज का यानी कितना वैट का हमने Heater कौन से साइज के टैंक के लिए बाय करना चाहिए?
टैंक साइज़ पे डिपेंड होता है। आ, सबसे पहले आप लोग ध्यान में रखिए, जैसे कि एग्जांपल आपका एक फीट का टैंक है तो आप हंड्रेड वोल्ट का Heater लगा सकते हो उसके अंदर। अगर आप उसके बड़ा टैंक है दो फीट है तो आप डेढ़ सौ या दो सौ वोल्ट का Heater भी लगा सकते हो। अगर आपका चार फीट का टैंक है तो तीन सौ वोल्ट इनफ है, पाँच फुट तक के टैंक को कवर करता है।
तो आरिफ भाई, इसका जो टेम्परेचर है बहुत लोगों को पता नहीं होता है, तो इसका टेम्परेचर सेटिंग हमने कितने पे रखना चाहिए?
Actual normally twenty six to twenty eight पे आपको टेम्परेचर रखना है इसका।
ओके,
एक्चुअली ये जो Heater है मेड इन चाइना होते हैं ये सब, तो इसका क्या आप जब इसको ट्वेंटी सिक्स पे रखते हो तो ये थर्टी या ट्वेंटी एट का टेम्परेचर आपको बताएगी। अगर आप ट्वेंटी एट पे रखते हो तो आपको थर्टी या थर्टी टू का टेम्परेचर ये बताते हैं। अगर आप इसको थर्मामीटर या कुछ लगाते हो चेक करने के लिए तो आपको ये जब ट्वेंटी एट पे रखा रहेगा तो आपको thirty two thirty one temperature ही बताएगा। तो इसलिए अब आप लोग अगर आपका टैंक बड़ा है तो आप ट्वेंटी एट पे बेस्ट रहेगा आप लोगों के लिए।
आरिफ भाई मेरा एक सवाल है कि हमने कब तक इसे यूज करना चाहिए?
डिपेंड ऑन the आपका एरिया कौन सा है, आपके इधर ठंडी कितनी है। अगर आपके इधर बहुत ज़्यादा ठंडी है तो आप इसको ट्वेंटी फोर आवर्स भी चला सकते हो, ऑटोमेटिकली बंद चालू होता है,
ओके आरिफ भाई ये ऑटोमेटिक है, यानी अट्ठाईस टेम्परेचर आ जाएगा तो ये बंद हो जाएगा और अट्ठाईस डिग्री के नीचे जाएगा तो ये चालू हो जाएगा, अगर अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर सेट किया है तो।
ऑटोमेटिकली बंद चालू होता है। हाँ हाँ, एक्चुअल ट्वेंटी एट पे रखा है तो आपने क्या होता है कि एक लिमिट होती है पानी गर्म होने की, ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है ये। तो आप लोग इसको अगर ज़्यादा ठंडी है तो आप इसको ट्वेंटी फोर आवर्स चला सकते हैं, तो रैंडमली आप इसको बारह घंटा चलाएंगे तो बेस्ट है। अगर आपके इधर आप जो भी सिटी में रहते हो, जैसे कि एग्जांपल आप दिल्ली में हो या नागपुर में हो या फिर कोई ऐसी सिटी में हो जहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड है, विंटर का टाइम है, तो आप लोग इसको डे नाइट चला सकते हो।
तो आरिफ भाई मुझे थोड़ा सा बताइए Heater में कि हमें टेम्परेचर कैसे सेट करना है। सबसे बड़ा डाउट होता है लोगों का, टेम्परेचर सेट कैसे करना है उनको पता नहीं होता, तो इसको खोल के थोड़ा सा, तो ये देखिए फ्रेंड्स ऐसा होता है Heater.
ये Heater है, ये बॉक्स है उसका, यहाँ पे रखेंगे। ये ये दो सकर आते हैं इसके, यहाँ पे देखेंगे इस टैंक पे मैंने चिपकाया उस साइड में।
हाँ ये वाला Heater चिपका है आरिफ भाई आपने ना।
ओके, आप इस साइड में लगा सकते हो। बहुत से लोग क्या करते हैं ज़मीन पर लगाते हैं, तो वो थोड़ा सा रॉन्ग है।
ओके हाँ हाँ
आप बैक साइड में और राइट साइड में और लेफ्ट साइड में आप इसको लगा सकते हो।
तो देखिए ओके ये सकर से आरिफ भाई इस तरीके से हमें लगाने का इसमें है ना।
इस तरह से लगा लिया आपने इसके अंदर। ओके, हाँ सकर से। ओके, ये आपको फ्रंट साइड सामने रखना है लाइट वाली, ताकि आप लोग को पता चले कि ये Heater ऑन हो रहा है या ऑफ हो रहा है।
ओके ओके यहाँ पे लाइट जलता है आरिफ भाई।
ओके, ये लाइट है। ओके, इसके अलावा आप अंदर देखेंगे यहाँ पे आपको नज़र आएगा टेम्परेचर।
ओके ये टेम्परेचर है आरिफ भाई दिखा रहा है ना।
हाँ, ये टेम्परेचर अंदर का।
और इसको सेट कहाँ से करते हैं आरिफ भाई?
इसको सेट करने के लिए ऊपर बटन होता है यहाँ पे, ये देखेंगे, हाँ ये घुमाना होता है ऊपर में,
ओके ये वाला नॉब घुमाना है ना। ओके ओके हाँ देखिए अंदर में घूम रहा है।
हाँ ये अंदर घूमता है।
हाँ आरिफ भाई घुमाइए।
ये देखेंगे यहाँ पे, देखिए थर्टी पे है, ट्वेंटी एट पे।
हाँ हाँ ये ट्वेंटी एट पे।
ओके, आप ट्वेंटी एट पे आप सेट कर दीजिए इस तरह से, हो गया आपका ट्वेंटी एट।
ओके ग्रेट।
ये मैंने ट्वेंटी एट पे सेट किया उसको,
ओके ये नॉब ऊपर वाला नॉब घुमा के आपने टेम्परेचर सेट कर दिया अट्ठाईस डिग्री पे।
हाँ ट्वेंटी एट पे।
अभी इसको आप कंटिन्यू चला सकते हो, ऑटोमेटिक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा।
हाँ,
लेकिन इसको फिश टैंक में कैसे लगाना है उसके बारे में थोड़ा बता दीजिए।
ये Heater लगाने का भी एक तरीका है, अगर ये पानी के अंदर टोटली कंप्लीट भी रहेगा तो प्रॉब्लम नहीं आएगा, मगर अगर आपने इस तरह से Heater लगाया इस तरह से ऊपर, जैसे कि पानी इतना है आपका और ये Heater इतना आता है, तो Heater ब्लास्ट हो जाएगा, फूट जाएगा ये।
ओके इस तरह से लगाए ना। ओके फूट जाएगा अरे भाई ये, यानी यहीं पे गलती करते लोग।
हाँ एक्चुअली ये अंदर, हाँ ये प्रॉब्लम होता है, मालूम नहीं रहता भाई, थोड़ा सा बाहर करके लगा लेते हैं भाई, अंदर डर लगेगा, करंट लगेगा, ये सब इसमें इतना इशू नहीं आता है, करंट वगैरह लगता नहीं है, ये पूरा पैक होता है अंदर तक, तो इतना इशू नहीं आता इसको।
ओके ओके इसको लगाने का एग्जैक्ट यानी करेक्ट तरीका क्या है फिर?
हाँ, करेक्ट तरीका आपको फुली पानी के अंदर आप इस तरह से साइड में चिपका सकते हो, फुल पानी में इतना ये वायर, हाँ नो प्रॉब्लम।
ओके यानी फुल पानी में होना चाहिए पूरा, कोई टेंशन मत लो।
जिस तरह से मैंने लगाया हूँ यहाँ पे आपको भी इसी तरह से फुली पानी में लगाना है।
हाँ यानी पूरा पानी के अंदर चाहिए है ना।
हाँ, अगर आपका टैंक में पानी कम है, आप मेडिकेशन कर रहे हो, फिफ्टी परसेंट पानी है, तो आप इसको इस तरह से क्रॉस करके लगा सकते हो, इस तरह से।
ओके हाँ यानी अगर कम पानी है तो आप ऐसा भी लगा सकते।
हाँ, मेडिकेशन के लिए आप इसको क्रॉस कर सकते हैं, इतना पानी आपको रखना है बशर्ते, ओके इतना पानी रखना है, बट आपका Heater पानी में रहना चाहिए।
हम्म हम्म
ये नहीं कि भाई आप पानी कम कर रहे हो, Heater ऊपर पड़ा है आपका, पानी इतना रखे हो, Heater चालू कर दिए फूट जाएगा, ये एक चीज़ है।
ओके
ये भी काफ़ी ज़्यादा कॉल भी आते हैं मुझे, आरिफ भाई यार Heater फूट गया, पता नहीं कैसी का फूटा, कुछ भी रीज़न होते हैं भाई, ये छोटी छोटी बातें।
आरिफ भाई, हम Heater तो लगा देते हैं बट इसका रीजन क्या है आरिफ भाई?
Heater लगाने से पानी वार्म होता है और एक्चुअल अपने लोग को डॉक्टर बोलते हैं ना पानी गर्म करके पिया करो, बैक्टीरिया मर जाता है पानी जब उन गर्म करके पीते हो तो अपने को इंटरनली प्रॉब्लम नहीं होता है। जैसे बारिश में या फिर कोई प्रॉब्लम रहेगा तो उसमें काफ़ी इशू होते हैं। तो ये Heater जो है ना बैक्टीरिया मारता है पानी के अंदर का, जैसे कि वाइट स्पॉट लगता है, डिसीज लगता है वाइट स्पॉट में, बॉडी पे, बॉडी की उनकी हीटिंग जब होती है ना अंदर से जब निकलता है तो उन लोग के बॉडी पे बैक्टीरिया आता है ना तो वाइट स्पॉट होते हैं, तो उसके लिए बेस्ट काम करेगा ये। अगर आपका वाइट स्पॉट लगा हुआ है तो Heater लीजिए, मैथिलीन ब्लू लीजिए, नमक डालो, सॉल्ट डालो, बस आपका दो से तीन दिन के अंदर आपका वाइट स्पॉट क्लीन हो जाए।
तो आरिफ भाई आपका बोलना ये है कि ठंडा पानी होने की वजह से फिश को डिसीज लगने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं।
हाँ, ठंडा पानी होने की वजह से भी ये इशू होता है, डिसीज लगते हैं। और दूसरा ये है कि पानी का क्वालिटी ख़राब रहेगा तो भी डिसीज लगते हैं।
आरिफ भाई, मैंने तो ऐसा सुना था कि वार्म वाटर से कोई फिश बिलोंग करती है तो उसको उसके लिए Heater लगाना जरूरी है, ऐसा कुछ है?
हाँ, ये जो तालाब में जो होती है ना, तालाब में जो होने वाली मछलियाँ हैं तो उनको थोड़ा सा गर्म पानी लगता है, तो ये एक रीज़न भी है कि आप Heater यूज़ कर सकते हो।
ओके
जैसे कि गोल्डफिश है, गोल्डफिश को Heater वार्म पानी लगता है।
हाँ।
डिस्कस है, डिस्कस भी जब नदी से, अमेज़न के नदी से पाई गई डिस्कस फिशेज जो बनी हुई अमेज़न नदी से, तो वो पानी ज़मीन में जब रहता ना तो ज़मीन की गर्मी मिलती है उसको ठंडी के अंदर विंटर में, तो उसको पानी गर्म रहता नीचे। आपने कभी नदी में नहाया रहेगा ना तो आपको पता रहेगा कि ऊपर का पानी ठंडा रहता है, आप जैसे नीचे पानी में जाते हो जब नहाते हो बाहर ठंडी लगेगी, अंदर आप जब पानी में स्विम करते हो तो आपको गर्म लगता है, ज़मीन की गर्मी मिलती है, तो इसलिए उसको Heater की ज़रूरत पड़ती है। तो इसलिए मैं बोलता हूँ आपको Heater लगाएं।
तो आरिफ भाई, हम देखते हैं कि बहुत सारी महंगी फिशेस हम बाय करते हैं और सिली रीजंस के वजह से हमारी वो फिश मर जाती है और हमें रीजन भी कई बार पता नहीं चलता है। तो इस विंटर में कौन सी ऐसी महंगी फिशेस है जिनको आप Heater रिकमेंड करते हो और आप बोलते हो कि Heater लगाना ही चाहिए, नहीं तो आपका फिश गया?
उसके अंदर चिकलेट फैमिली बिलोंग करती है, उसके अंदर ऑस्कर है, फ्लाहन है, फिर आपके डिस्कस है। ये देखेंगे जिस तरह से मैंने डिस्कस के अंदर लगाया हुआ हूँ, इसके अलावा मैंने यहाँ पे देखेंगे फ्लाहन के अंदर भी दिखेंगे आपको, यहाँ पे भी दिखेंगे सेकंड टैंक में फ्लाहन के अंदर है। इसके अलावा मैंने गोल्डफिश के अंदर भी लगाया, ये देखेंगे यहाँ पे आपको गोल्डफिश के टैंक के भी नजर आएगा। मेरे देखिए कि यहाँ पे अरवाना के टैंक में मैंने लगाया हूँ, इसलिए मैंने मुंबई के अंदर रहने के बावजूद भी मैंने यहाँ पे Heater यूज़ किया हूँ। क्या होता है कि भाई अगर दो से चार घंटा मैं यूज़ कर रहा हूँ Heater तो मेरा जो बैक्टीरिया हुआ है पानी के अंदर का या जो डिसेस हुआ है मच्छी को ना पकड़ेगा, इसलिए मैं इसको दो से तीन घंटा भी यूज़ कर सकता हूँ। तो मैंने मेरे टैंक के अंदर भी यूज़ किया हुआ, आप लोग के स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ रहा है। ये देखिए भाई, मैं आरिफ भाई बोल रहा है, आरिफ भाई यूज़ नहीं कर रहा, सिर्फ हमको बोल रहा है यूज़ करने के लिए।
ऐसा आपके दिल में ना लगे कि आरिफ भाई नहीं यूज़ कर रहे हैं, हमको यूज़ करा रहा है भाई Heater लगाओ Heater लगाओ Heater लगाओ। ये बेचने का मेरा कोई वो नहीं है, मैं ज़बरदस्ती नहीं करूँगा आपको, ज़रूरत है इसलिए आप लोग को बोला कि मैंने Heater लगाओ। Heater लगाने से मच्छी का जब बीमार पड़ती तो भी काम आ जाता है, ठंडी लगेगी उनको, कोना पकड़ लेगी या नीचे बैठी रहेगी तो भी आपके इसमें Heater बहुत बेस्ट काम करेगा, आपकी मच्छी को प्रॉब्लम नहीं आएगा। ये टॉपिक था मेरा Heater का आपको वीडियो बनाने के लिए, ताकि इन फ्यूचर में आप लोगों को प्रॉब्लम ना आवे। और ये एक रीज़न बोला है इसका वीडियो बनाने के लिए, विंटर आ रहा है, आप लोग इसको यूज़ करें, इसको उसको पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी भाई, मेरा वीडियो देखो इंशाल्लाह आप लोग को सब पता चलेगा मच्छी पालने का तरीका।
ओके आरिफ भाई, thank you very much Arif भाई, बहुत ही बढ़िया सा नॉलेज दिया Heater के बारे में। छोटी सी चीज़ है बट बहुत काम की चीज़ है, आज हमें ये पता चला।
तो thank you so much, इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाया मैंने, आप लोग ने वीडियो देखा मेरा, इसके लिए thank you so much. और ऐसे ही मेरे साथ वीडियो में जुड़ते रहिए। मेरा चैनल का नाम फिशर प्लांट्स है, आप लोग मुझे प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे वीडियो आप लोग को मिलते रहे नॉलेजेबल और आप मच्छी पालने का तरीका सीखते रहें।
ओके आरिफ भाई, thank you very much for this video.
Thank you so much, दुआ में याद रखिए।
और अभी ऐसे ही नए वीडियोस बनाएंगे गाइज हम, और आपके साथ में मिलेंगे इसी चैनल पे और हमारे प्यारे से आरिफ भाई के साथ में।
Thank you so much, दुआ में याद रखिए।
ओके बाय बाय आरिफ भाई।
बाय, अल्लाह हाफ़िज़।
ऊपर में जो सर्कल दिया है उस पर क्लिक कीजिए और फिशेस एंड प्लांट्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।